Hello everyone, welcome to our YouTube channel study Apne Liye. सो, हम लोग power system protections का एक और चैप्टर आज कवर करेंगे, जिस चैप्टर का नाम है modern trends in protection. तो इससे पहले मैंने फॉल्ट्स के बारे में पढ़ाया है, रिले के बारे में पढ़ाया है, ठीक है। इसका कंप्लीट प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वहां जाके विजिट कर सकते हैं, ठीक है। और स्टार्ट करते हैं इसको, क्योंकि वो सब वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको ये सब चीज़ में थोड़ा दिक्कत आ सकती है। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो Electronics relay क्या होता है? Electronics relay, it is an electromechanical switch whose input is electrical with mechanical output, ठीक है। मेन है ना, Electronics relay होता है क्या? Electronics relay ज़्यादा कुछ नहीं, एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल स्विच होता है, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं, बस इतना लिखेंगे, it is an electromechanical switch जिसका इनपुट क्या होता है ना, इलेक्ट्रिकल, ठीक है। जिसका इनपुट होगा इलेक्ट्रिकल एंड आउटपुट होगा मैकेनिकल, ठीक है। अब हमने इसका इनपुट भी देख लिया कि इनपुट इलेक्ट्रिकल होता है, आउटपुट मैकेनिकल होता है, और ये एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल स्विच होता है। और क्या होता है, it is used to disconnect the faulty part of the circuit from the faulty part such that due to the faulty part whose whole circuit is not affected. Means होता क्या है ना, इसका काम जो होता है ना, डिस्कनेक्ट करने का काम होता है, ठीक है। सर्किट में मान के चलिए कोई भी फॉल्ट आ जाता है ना, तो उस उस फॉल्ट को जो अच्छा पार्ट है ना, तो उससे क्या करना है, डिस्कनेक्ट कर देना है, ठीक है। क्योंकि एक जगह फॉल्ट आया वो दूसरे जगह को फॉल्ट करे, इससे अच्छा उसको डिस्कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है, it is use to disconnect. तो ऐसा काम होता है डिस्कनेक्ट करना faulty part of the circuit to the faulty part such that due to the faulty part whole circuit not affected. Means जितना भी हम लोग का जो पूरा जो सर्किट है वो हम लोग का इफेक्ट ना करे, इसलिए हम लोग उसको डिस्कनेक्ट कर देता है ये electromagnetic electronics relay. It is achieved by comparing two quantities. अब हमको ये भी जानना है भाई इसको मतलब कैसे अचीव कर सकते हैं, कैसे ही कर देगा, ऐसा जादू तो नहीं है ना, नहीं कर देगा। तो वही है कि इसको हम लोग अचीव कर सकते हैं कंपेयरिंग, कंपेयर कर सकते करके, क्या करके कंपेयर कर करके दो क्वांटिटीज को हम लोग को कंपेयर करना होगा, ठीक है। अब किसको किसको कंपेयर करना होगा, या तो हम लोग को एम्पलीट्यूड और इन फेज, ठीक है, या तो इधर इन एम्पलीट्यूड और इन फेज, इसको हम लोग कंपेयर करेंगे तो हम लोग ये चीज़ पा सकते हैं, अचीव कर सकते हैं। The application of relay is decided by characteristics and other factors like accuracy, operating time, etc. ठीक है। और इसमें यही है कि अगर हम लोग को रिले का जो एप्लीकेशंस डिसाइड करना है, ठीक है, उसको हम लोग उसका कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। और कुछ अदर फैक्टर्स भी होता है, जैसे क्या होता है, एक्यूरेसी होता है, ठीक है, और क्या होता है, ऑपरेटिंग टाइम होता है। तो ये कुछ पॉइंट्स था Electronics relay के रिलेटेड।
अब देखते हैं static relay. और नाम से ही क्लियर होता है स्टैटिक, ठीक है। स्टैटिक क्या होता है, नाम से क्लियर होता है स्टैटिक। इसमें सभी चीज़ें स्टैटिक होगी, कोई भी तरह का मूविंग एलिमेंट नहीं होगा। वही the relay in which there is no armature, ठीक है, पहले ही बोल दिया भाई यहाँ पे क्या होना चाहिए, कोई भी तरह का आर्मेचर नहीं होना चाहिए। ऐसा रिले जहाँ पे आर्मेचर नहीं होगा और कोई भी तरह का मूविंग एलिमेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है भाई। Other moving element, relay in which there is no armature और no other moving elements and response is developed by electronics, ठीक है। अब अब तो बोल रहे हो भैया कि अब यहाँ पे मूविंग एलिमेंट नहीं होगा, आर्मेचर नहीं होगा, तो रिस्पॉन्स कहाँ से दोगे? तो उसका ये भी बताया कि रिस्पॉन्स जो डेवलप होगा वो कैसे होगा, इलेक्ट्रॉनिक्स से होगा, ठीक है, या मैग्नेटिक होगा, या तो इलेक्ट्रॉनिक्स रिस्पॉन्स डेवलप होगा या मैग्नेटिक रिस्पॉन्स होगा, या फिर अदर कोई कंपोनेंट होगा तो वैसा रिस्पॉन्स होगा डेवलप, ठीक है। तो ये चीज़ है। The component that are used are capacitor, diode and transistor. Means इसमें जो हम लोग कंपोनेंट्स का इस्तेमाल करते हैं वो क्या होता है, कैपेसिटर होता है, डायोड होता है और ट्रांजिस्टर होता है, ठीक है। In this type of relay the measurement is perform by the electronics और मैग्नेटिक, ठीक है, और मे बी ऑप्टिकल और एनी अदर कंपोनेंट्स, ठीक है। मीन्स इस जो रिले है ना, इस जो static relay हो गया ना, इसका जो मेजरमेंट को हम लोग परफॉर्म कैसे करते हैं, या तो इलेक्ट्रॉनिक्स परफॉर्म करेंगे या तो मैग्नेटिक परफॉर्म करेंगे, या फिर मे बी अगर इसमें कोई भी ऑप्टिक ऑप्टिकल या फिर कोई अदर कंपोनेंट्स हो तो वैसा। तो ओवरऑल ये जो पैराग्राफ था ना, तो इसका मतलब यही है कि ये एक ऐसा रिले है जिसमें कोई भी तरह का आर्मेचर नहीं होगा, कोई भी तरह का मूविंग एलिमेंट नहीं होगा, रिस्पॉन्स जो डेवलप होगा वो तो या तो इलेक्ट्रॉनिक्स होगा या मैग्नेटिक होगा, ठीक है, और कोई दूसरा कंपोनेंट्स हो सकता है, ठीक है। इसमें हम लोग क्या क्या इस्तेमाल करते हैं, तो कैपेसिटर इस्तेमाल करते हैं, डायोड इस्तेमाल करते हैं, ट्रांजिस्टर इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इस रिले का जो मेजरमेंट जो होता है परफॉर्म होता है वो इलेक्ट्रॉनिक्स या मैग्नेटिक परफॉर्म होता है, या फिर कोई भी तरह का ऑप्टिकल और कोई अदर कंपोनेंट्स होगा तो वैसा होगा। तो ये चीज़ था ये static relay का। और आगे देखते हैं, any protective system is formed when it consist of the static and electromechanical relay. मस्त कोई भी तरह का अगर प्रोटेक्टिव सिस्टम जो फॉर्म्ड होता है, कब फॉर्म्ड होगा, प्रोटेक्टिव सिस्टम भी तो बनता है ना यहाँ पे, तो एक जब जब वो बनेगा तो कैसे बनेगा, जब वो कंजिस्ट करेगा, यानी उसमें क्या होना चाहिए, it when it is consist of the static and electromechanical relay, जब उसके अंदर स्टैटिक और इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले कंजिस्ट होगा तभी एक प्रोटेक्टिव सिस्टम बनेगा यहाँ पे। A comparator is widely used as the applications of the relay. एक क्या आ गया कंपेरेटर, कंपेरेटर का भी हम लोग बहुत ज़्यादा वाइडली यूज करते हैं एज एन एप्लीकेशंस, ठीक है। इस टाइप का जो रिले है उसको एज एन एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करते हैं। Of the relay are achieved by comparing the quantity, means quantity को कंपेयर करने के लिए हम लोग comparator का भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये था static relay का कुछ बातें जो हमने शेयर की है आपके साथ।
इसका कुछ ब्लॉक डायग्राम देख सकते हैं। देखिए ये क्या है ना, एक ट्रांसमिशन लाइन ऊपर में देख सकते हैं, ये ट्रांसमिशन लाइन है। तो यहाँ पे क्या है ना, हमको कनेक्ट होता है करंट ट्रांसफार्मर है या पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है, ठीक है। फिर वो क्या होता है, फर्दर क्या होता है, रेक्टिफाइड होता है, ठीक है। उसको क्या हो गया, फर्दर रेक्टिफाइड हो गया। फिर उसके बाद हम लोग रिले मेजरिंग यूनिट, ठीक है, एक रिले मेजर मीन्स रेक्टिफाइड होगा, फिर रिले मेजरिंग यूनिट के पास जाएगा, फिर एम्पलीफायर के पास जाएगा, फिर आउटपुट डिवाइस के पास जाएगा, फिर सर्किट ब्रेकर, ठीक है। एक मिनट, और यहाँ पे जो है ना रिले मेजरिंग यूनिट हो गया, एम्पलीफायर हो गया या आउटपुट डिवाइस हो गया, ये सर्किट ब्रेकर, इसमें सब में हम लोग कौन सा सप्लाई देते हैं, डीसी सप्लाई देते हैं। तो ये एक छोटा सा ब्लॉक डायग्राम है, ठीक है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है, ईजी डायग्राम है, आप लोग बना सकते हैं। अब आते हैं कंपेरेटर के बारे में, क्या होता है कंपेरेटर। तो its basic function is to compare two quantities, means इसका जो बेसिक जो फंक्शन है, मतलब मान के चलिए एकदम बेसिक जो इसका काम है, काम क्या है कंपेरेटर का, बस इसका काम है कंपेयर करना, दो क्वांटिटी जो होगा ना उसको कंपेयर करेगा, इधर इन टर्म ऑफ एम्पलीट्यूड, या तो एम्पलीट्यूड के टर्म में, और इन फेज, या तो फेज के टर्म में। तो ये चीज़ समझ में आ गया होगा आपको कि कंपेरेटर का जो बेसिक फंक्शन है कि दो क्वांटिटीज को कंपेयर करना, या तो एम्पलीट्यूड या तो फेज के टर्म में कंपेयर करना। तो एक चीज़ और भी आता है इसमें, क्या है ना कि relation, the relation in the amplitude और phase depend on the system condition. Means इसका जो रिलेशन होगा वो किसी भी चीज़ में तो डिपेंड करेगा ना, तो किसमें डिपेंड करेगा, सिस्टम का जो कंडीशन है ना उस पर डिपेंड करेगा। इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं। For a value of a relation, मान लेते हैं for a value of a relation और टाइप और any locations of the fault the relay operates. Means मान लीजिए कोई वैल्यू है रिलेशंस का या फिर कोई टाइप है, ठीक है, उस समय क्या होगा, अपना रिले ऑपरेट करेगा। तो ये इसका कुछ बेसिक डायग्राम था, देख सकते हैं। ये देखिए रिले गया, फिर नीचे, ठीक है, ये सेम सेम है, नॉर्मल देख सकते हैं। ये basic operation of voltage comparator का है। अब आते हैं next level detection. Level detection क्या होता है, the process of locating the X coordinate, ठीक है, मीन्स मतलब ये एक तरह का प्रोसेस है। क्या प्रोसेस है कि हम लोग को जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है ना उसको लोकेट करना, the process of locating the X coordinate at which the data passes और reaches the Y value. Means X coordinate को ऐसा जगह लग रखना या लोकेट करना कि जिससे जो है ना डेटा, जो हम लोग का डेटा होता है या तो वो पास हो जाए या रीच हो जाए या पहुंच जाए, वाई वैल्यू के पास एनी how पहुंचना चाहिए। उसको लोकेट करने का प्रोसेस को ही हम लोग LEVEL DETECTION बोलते हैं। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं ना, एक इनवर्स इंटरपोलेशन भी बोलते हैं, यानी the another name of level detection is known as interpolation, यानी इनवर्स इंटरपोलेशन। तो ये चा ये चीज़ था बेसिक LEVEL DETECTION के बारे में।
अब आते हैं लॉजिक एज ट्रेनिंग सर्किट, ठीक है। ये क्या होता है लॉजिक और training circuit? The Boolean algebra are represented in logic circuit. हाँ, ये पहला चीज़ तो यही है कि जो भी हम लोग का बुलियन अलजेब्रा जो होता है ना, उसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, लॉजिक सर्किट पे ही रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो ये एक सिंपल पॉइंट है। This Boolean algebra can be explained as set of element. इस बुलियन अलजेब्रा को हम लोग कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, या तो as a set of element को के द्वारा एक्सप्लेन कर सकते हैं, या इसका दूसरा प्रोसेस क्या है, सेट ऑफ ऑपरेशंस हो सकता है, and the number of unproved axioms, ठीक है। मीन्स ये एक दो तीन, ठीक है, ये तीन चीज है जिसके कारण हम बुलियन अलजेब्रा को एक्सप्रेस करने का कंडीशंस है। या क्या तो सेट ऑफ एलिमेंट हो, सेट ऑफ ऑपरेशंस हो, या नंबर ऑफ अनप्रूव्ड एग्जाम्स हो, ठीक है, ये कारण है उसको एक्सप्लेन करने का। This set of elements refers to binary number, means इसमें जो ये जो सेट ऑफ एलिमेंट है ना, ये ये क्या रिप्रेजेंट करता है या रिफर करता है, ये बाइनरी नंबर को रिफर करता है। और इसका ऑपरेशन भी जो होगा ना, means binary operation, and operation means binary operation means a binary one can be represented as switch that is close. Means अगर बाइनरी वन अगर रिप्रेजेंट हो रहा है तो हम लोग मान लेंगे कि सिस्टम जो है अपना क्लोज है, या वो ट्रू वैल्यू है, या ट्रू वैल्यू दे रहा है, या वाइस वर्सा है, ठीक है। तो ये चीज़ था logic & training circuit का एक बेसिक। अब कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं इसी का, कि देखते हैं आपको कुछ समझ आया कि नहीं। वही चीज़ है, क्या होता है static relay, क्या होता है Electronics relay. एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है, what is static relay, what is electronics relay, तो क्या लिखेंगे? <clears throat> तो ये चीज़ लिखेंगे, the electronics relay is electromechanical switch. मैंने बताया था Electronic relay क्या होता है, इलेक्ट्रोमैकेनिकल स्विच होता है जिसका इलेक्ट्रिकल इनपुट होता है और मैकेनिकल आउटपुट होता है, ठीक है। इसका जो बेसिक फंक्शन क्या होता है, डिस्कनेक्ट करना होता है फॉल्टी पार्ट को, तो नॉन फॉल्टी पार्ट, जो भी फॉल्टी पार्ट है को नॉन फॉल्टी पार्ट से डिस्कनेक्ट करने का काम होता है इलेक्ट्रो Electronics relay का। static relay का काम क्या होता है, static relay एक ऐसा रिले होता है जिसमें कोई भी तरह का मूविंग एलिमेंट नहीं होता है, ठीक है। और रिस्पॉन्स कैसे डेवलप होता है, वो या तो रिस्पॉन्स होगा इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलप होगा या मैग्नेटिक डेवलप होगा या कोई अदर कंपोनेंट्स होगा तो उसके द्वारा। और कंपोनेंट्स जो हम लोग इसमें क्या इस्तेमाल करते हैं, कैपेसिटर, डायोड और ट्रांजिस्टर। तो ये चीज़ था स्टैटिक और Electronics relay का एकदम सिंपल डेफिनेशंस। अब आगे बढ़ते हैं, कंपैरेटर क्या होता है। कंपैरेटर मैंने अभी बताया, इसका जो बेसिक फंक्शन होता है कंपेयर करना दो गो क्वांटिटीज को, इधर या, या तो टर्म ऑफ एम्पलीट्यूड हो या तो फेज हो। और जो रिलेशन होता है एम्पलीट्यूड और फेज का वो किस पे डिपेंड होता है, ठीक है, वो डिपेंड होता है सिस्टम का कंडीशन पे, ठीक है। बस सीधा सा हिसाब लिखना है कि रिलेशन जो होगा एम्पलीट्यूड और फेज का सिस्टम कंडीशन पे डिपेंड करता है। और ये ये इसका जो बेसिक फंक्शन जो है कंपेयर करना दो क्वांटिटी को इधर इन टर्म ऑफ एम्पलीट्यूड और फेज। अगर मान लेते हैं for a value of the relation और type and the location of the fault relay operate, बस एकदम सिंपल है।
खत्म हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं how the level detection is done. Level detection कैसे डन होता है, ठीक है। LEVEL DETECTION को डन करने का ये चार कारण है। As per the explanation of the term above in the notes, the step of the level detection are given below. ठीक है, क्या स्टेप है? The search is perform sequentially, means इसका जो सर्च होगा ना सिक्वेंटली हम लोग परफॉर्म करेंगे इसका जो भी सर्च है। The output are two numeric value, जो आउटपुट होगा उसका, उसमें क्या होता है, दो गो न्यूमेरिक वैल्यू होता है, एक वी फ्लैग होता है और एक वी लेवल एक्स फ्लैग होता है, ठीक है। दो फ्लैग है, V flag and V level X. V flag क्या कहता है ना, V flags so whether the search is failure और सक्सेस। मीन्स इसमें क्या है ना, वी फ्लैग बता देगा सीधा कि आप जो सर्च किए हैं ना वो या तो वो सही है या तो फेल है। पहला काम क्या होता है, इसका काम होता है हमको सर्च करने के लिए। इसमें सर्च होता है सिक्वेंसली परफॉर्म होता है, इसमें दो न्यूमेरिकल वैल्यू होता है, वी फ्लैग और वी लेवल एक्स। और वी लेवल एक्स बता देता है कि आप जो सर्च किए हैं ना भैया वो या तो वो सही हो गया है या तो खराब हो गया, वो बता देगा। तब अब बात आता है कि वी लेवल एक्स क्या करता है, तो ये कंटेंट करता है अपने पास एक्स कोऑर्डिनेट को of level crossing. Level crossing का जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है उसको ये अपने पास कंटेंट करता है। तो ये हो गया LEVEL DETECTION कैसे डन होता है, कैसे करते हैं। आई होप ये वाला क्लियर हो गया होगा आपको। अब ये एक जनरल इक्वेशंस आता है कंपेरेटर का, ज़्यादा हार्ड नहीं है, सिंपल है कि S and S one be the two input signal. मैं मान लेते हैं कि एस और एस वन क्या है ना, तो इनपुट सिग्नल है। तो एस क्या होगा ना, ये क्या हो जाएगा के वन ए, ठीक है, प्लस के टू ए, ठीक है। ये ए डैश मान लीजिए, ये आर्मस्ट्रॉन्ग मान लीजिए, कुछ भी मान सकते हैं अपना वैल्यू। और फिर एस क्या हो जाएगा K three A plus K four B, ठीक है। ये पहला इक्वेशन, ये दूसरा इक्वेशन, जिसमें के वन एंड के थ्री ये क्या है ना, ये दोनों स्केलर कांस्टेंट है, ठीक है। और जबकि के टू एंड के थ्री ये क्या है, वेक्टर कांस्टेंट है with angle theta two and theta four respectively, ठीक है। बस इतना सा इसका एक जनरल इक्वेशन है कंपैरेटर का, ज़्यादा टफ नहीं है, आप एक दो बार लिखेंगे आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ तक हमने टॉपिक कवर किया है। तो अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में micro processor and computer based protection scheme, ठीक है, ये हम लोग दोनों टॉपिक कवर करेंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। वीडियो को लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। Thank you for watching our video.